कि तो वीडियो में पहाँ दमदा स्मार्टफोन से हमारे पास अंडर 30,000 एला है पहला फोने दूसरा आईएउ वेरा पासंडिक और 22 vivo को दो अधलर बाइब 33日本 прallum को जो है टेस्ट करेंगे दो बार एंड यहां पर बैक टू बैक होगा कोई भी रेस्ट नहीं होगा इसके बीच में मैं टाइमर आउन कर लूंगा जितना भी रेज़र्ट रहेगा मैं कॉपी में लिखता जाओंगा यहां पर टेंपरचर सीप्यू जितना राइस करेगा जो इस चार्ट के नीचे वाले पेज में लिखता रहां तो इस तरह के वीडियो बना में बहुत मैंनत लगती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एद अगर पूरा बैक्री देंग देखना है तो कमेंट कर दो यहां पर किसी फॉन में फिजिकल सिम नहीं है खाली इस नहीं क्योंन को करते हैं तो मैं चैनल किसी फॉसर आप के का दुनycz करा जै कंधिय। यहां पर जो हमारे पास Poco F3 GT आना उसका एक परसंट डाउन हो गया तो आभी 99% पर आप आप डेख पा रहे हो 100% पर है बड़ अभी अभी ब्ड़ यह निवग्विशन हो जाएगा तो खरली आई क्यों जो हमारे पास Poco F3 GT आना इंट इन परसंट पर बाकी सब परसंट पर अब लोग अब भी जए बंच मार्किंगे बैटरी कापसिटी आपको सारे फोंस की पता रहेगी यहां पर लगबक सारे फोंस की बैटरी अपर लिटरी कापसिटी है वह 4500 टेंपरेचर ले रहा हूं अपने आयर गन से जो नीचे वाली पेज है उसमें जो है बैक टुबैक टेंपरेचर लिखते जा रहा हूं जो कि मैं वीडियो के आखिर में आपको सब कुछ जो डेटा है वह बताऊंगा वन बाई वाई वान कंपेर करके कि किसमें डिफरेंस नसर आया तो वीडियो को आखिर तक देखना तो लगबग यहां पर हमने पहला टेस्ट कंप्लीट कर लिया है तो यहां पर फाइब लाग निकल का है रियल्मी एक्षेन मैक्स का और पांच लाग चॉबीस अजार एक्सु साथ निकल के आया है हमारे पोको एफ त्री जीटी का यहां पर फांच लाग जार नॉट्टी का निकल के आया है आई कुष सेवन का 6.8 अजार अभी नॉट्सी का निकला नहीं है तो यहां पर सबसे ज़रा स्कोर आपको 6.28 अजार आई कुष सेवन में देखने के लिए मिलता है और जो टेमपरेचर है वो 8.2 डिग्री राइस हो गया फिर नॉट टू का है पांच लाग ग्यारा जार वहां पर 7.1 डिग्री राइज हुआ टेंपरचर पोको एफ त्री जीटी पांच लाग चॉबीस आजा 7.2 डिग्री राइज हुआ एंड रियल्मी एक सेवन मैक्स में 6.1 डिग्री राइज हो गया एंड नॉट सी में फाइनली 3.8 अठाज निकल के आता है एंड यह जो 8.3.4 वर्शन है एंड टू का तो सारे फोंस में सेम वर्शन रन हो रहा है बट यहां पर पोको एफ त्री जीटी आ नॉट टू में स्को स्कोर्स काम रहा है तो दूसरा बार हमने यहां पर रन किया हुआ है एंड यहां पर फाइनली देखेंगे कि क्या यहां पर एदर निकल के आ है तो लगबग चारो फोंस का 96% में चल रहा है एंड फाइनली जो है 573,000 रियल्मी एक सेन मैक्स का 535,000 पोको एट्री जीटी का 4,92 निकल के आया नौट 2 का 6,17,000 यहां पर आईकू 7 का निकल के आया और फाइनली 3,25,000 रियल्मी एक सेन मैक्स में तो यहां पर लगबग सार सारे स्मार्टफोंस ने तेम्परेचर को भी कंट्रोल किया एंड यहां पर जो है जो देखने के लिए मिला वो है आईकू 7 में जो की जो है अपने ब्राइटनेस को खुद को ड्रॉप करते हुए देखने के लिए मिला हला कि मैनुवली मैंने सब को 100% में रखा हुआ है बड़ यहां पर जो है उसने अपना ब्राइटनेस ड्रॉप कर लिया है और एक चीज देखने के लिए मिली जो पोको F3 GT है उसने यहां पर जो है उसका टेस्ट यहां पर रुख गया है जैसा कि आप देख पा रहे हो हलाकि मैं यहां पर आपको ब्राइटनेस के लिए बता रहा था आईकु सेबन बड मैंने यहां पर सप्राइजिंग देखा कि पोको F3 GT का रुख यह थर्ड टाइम हम लोग कर रहे हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं यहां पर यहां पर अभी भी टेस्ट रुका हुआ है और ट्राइट तो मैंने यहां पर अलग से कुछ किया नहीं इसके लिए एंड ट्राइट करने जाएंगे तो वो टेस्ट जो है कैंसल हो जाएगा खुद बाखुद तो लगबक सारे फोंस ने यहां पर कंप्लीट कर लिया था लगबक एंड रियल्मी एक सेवन मैक्स में मैंने देखा हर बार जो है टेस्ट पहले खतम हो रहा था तो यह देखने के लिए मिला था यहां पर जो स्कोर है वो कम होते गया रियल्मी एक सेवन मैक्स में फाइनली फाइब लाक शिस्टी वान थाज़न का निकल के आया फोको एफ्टर जीटी में मैंने एर लिख दिया है फोर लाक नाइंटी थाज़न का नौट टू में निकल के आया छे लाक सत्रा जो है यहा यहां पर चलो टेस्ट को रन करेंगे यहां पर जो हमारे पास Geekbench 5 है वो सेम वर्शन रन हो रहा है और पांचों में टेस्ट करेंगे अब एक दिक्कत आ गई नौट 2 में जहां पर वो नेट से कनेक्ट होने का नाम नहीं ले रहा था अपने वाइफाई के साथ कनेक्ट नह है उस वाइफाई नेटवक से यहां पर है इंड मैनने जितना बार जो है यहां पर ट्राइआओट किया मैनुवली उस नेटवर्क के साथ कनेक्ट करते हुवे मैं फॉर्ग नेटवर्क किया फिर पासवर्ट डाला बगः नहीं हो रहा था तो फाइनलली मैंने यह डिसाइ में स्टार्ट ही नहीं कर पाया था और मैं यह भी नहीं चाहता था कि सारे फोंचे ठंडे हो जाए तो यहां पर एक ही जो है मेरे पास एक ही रास्ता था यह करने का तो पहला तो यहां पर स्कोर निकल के आ गया तो 968 सिंगल कोर था रियल्मी X7 Max में फिर 687 था सिंगल कोर वोको एफ 3 GT में और 2 में 812 था सिंगल कोर और IQ7 में 957 और नोट सी में 640 था सिंगल कोर और यह था तो सबसे कम तो जो था यहां पर मेडियाटेक डामेंसिटी में तो वह कम पोको एफ 3 GT में नौट 2 में था सिंगल कोर रियल्मी X7 Max में उसमें प्रोसेसर है बट उसमें जादा था तो मैंने अपना फिजिकल सी मॉन करके जो इसमें स्टार्ट कर लिया आप देखोगे नौट 2 में स्टार्ट हो गया तो मैंने सुझा कि दूसरी बार भी रन कर देते हैं दूसरे सारे फोंस में तो सा है वो भी जादा है तो 812 का निकल के आया स्कॉर पहला जो है हमारे नौट 2 में एंड 2610 मॉल्टी कोर था एंड दूसरा वाला स्टेस्ट भी खतम हो गया गीकवेंच 5 सारे फोंस में तो 968 का सिंगल कोर निकल के आया फिर से रियल्मी X7 Max में 675 का निकल काया या पोको F3 GT मे उसमें 636 निकल काया है एंड मल्टी कोर स्कोर सबसे जादा था IQ7 में जहां पर 3406 है एंड रियल्मी X7 Max में 2407 लगबक नौट 2 एंड पोको F3 GT मल्टी कोर में तो अच्छा पफॉम कर रहा था सिंगल स्कोर में बहुत जादा डिफरेंस था जहांपन 968 निकल के आ रहा था यहां पर यहां पर साथ सो या आट सो या छे सो मैक्सिमुम तो 600 गया पोको F3 GT माक्सिमुम आट सो गया नौट 2 तो यह देखने के लिए मिल रहा था एंड टेंपरेचर बहुत जादा अभी तक राइस नहीं हुआ था जहां पर मैंने जहां फिट से यहां पर CPU थ्रोटलिं कि यह सारे टेस्ट हमने करें हुए है ताकि यहां पर नॉर्मल डे टुडे लाइब में आप जो है बैक कवर उतार के तो कुछ करते हो नहीं बहुत कम लोग होते हैं जो विदाउट बैक कवर फोन को यूज करते हैं तो इसलिए हमने बैक कवर को भी नहीं उता रहा है और आप यहां पर जो ग्राफ देखते जाओगे जो ग्राफ जितना ज्रॉदा घ्री नहीं पर रेजल्ट उस नहीं अची है जितना जादा येलो एंड रेट कलर के लाइन्स आपको देखने के लिए मिलेंगे तो यहां पर दूस्री बार इसे रं कर दिया है पहली वार के जो तो यहां पर दिखा दिया कि नौट लिंग डिटेक्टेड तो नौट तो में कोई त्रॉटल डिटेक्टेड ही नहीं हुआ तो यहां पर दिखने के लिए शेस्ट बाइस निकल चाहिए वो नौट टो में तो सबसे सदा हरा देखने के लिए मिला एंड डेfinetly बढ़िया स्कोर नौट टू में निकल किया फिर भी उसमें कोई भी थ्रोटल लिंग लास्ट लास्टियम उसमें कोई भी थ्रोटल नहीं सबसे बैटरी मेंने आपको बताया 4500 मिलियंपेर का सब में है काली पोको F3 GT में 5000 मिलियंपेर है तो वहां पर 77 परसंट बचा है तो सही है इवें बैटरी परफॉर्मेंस में बताऊंगा मैं 69 परसंट क्योंकि आपको नॉट 2 में देखने के लिए मिल रहा है तो उन्होंने अच्छा ही परफॉर्म किया है और 67 परसंट आपको IQ7 में देखने के लिए मिला तो वहां पर डेफिनेटली कम है तो बैटरी बचाने के ममले में नॉट 2 आगे है नॉट 2 आगे है और 66 परसंट यहां पर Realme X7 Max में देखने के लिए मिल रहा है तो IQ7 Realme X7 Max तो आसपास है और क्योंकि Poco F3 GT का यहां पर बैटरी जादा है तो वह भी आसपास का यहां पर दूसरा जो फोन है Poco F3 GT 33.9 पर मैंने स्टार्ट करा हुआ था फिर वह आखिर में जब मैंने टेंपर चल लिया तो 36.7 पर था और जो नॉट 2 है 33.8 डिग्री पर मैंने स्टार्ट करा हुआ था फिर उसने जो है टेस्ट के आखिर में 40.3 रिजल्ट बताया एंड जो आईक्यू सेवन था 35.2 पर स्टार्ट हुआ 38.5 पर खतम हुआ एंड जो नॉट सी था 33.4 पर स्टार्ट हुआ एंड 36.7 पर खतम हुआ एंड जो बेंचमार्किंग है कितना बड़ा घटा आप देख सकते हैं नॉट सी का बेंचमार्किंग N22 में बढ़ता गया आईक्यू सेवन का पहले में बड़ा जो था सेकेंड में थोड़ा सा घटा फिट थर्ड में बड़ा नॉट टू का हमेशा घटा गया स्कोर पोको एक्टरी जीटी का भी जो है सेकेंड टाइम बड़ा था थर्ड टाइम में एरर हो गया रियल्मी एक सेवन मैक्स का जो है स स्कूर्स कम हुए एंड रियल में मैं स्कूर्स कॉंस्टेंट फाइब में सबसे बढ़िया परफॉर्म किया नॉट ने जहां पर नॉट टू का जो सिकेंड टाइम जब हमने सिप्यू थ्रॉट्लिंग करा तो वहां पर कोई भी थ्रॉट्लिंग डिटेक्टेट नहीं हुआ कि पहले बार 88 परेशन तक थ्रोटेल किया था तो हर्एक थ्रॉट्लिंग में सबने इंप्रूब करा शारे फॉस में इंप्रोब्मेंट आपको देखने के लिए मिलेगा एंड सबसे इंप्रूमेंट कर राख तो यहां पर विट्रू निशल्य फ्रॉट्ल क्या था ये था अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तब लाइक डिसलेक कर सकते हो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो इस तरह के वीडियो देखने लिए कमेंट करो और चनल को सब्सक्राइब करो मिलता हो नेक्ट वाले वीडियो में तब तक देखते रहें